Hello student, welcome to my channel innovationwifistudy. I am Roshan. आज अपन शुरू करने जा रहे हैं exercise-1.3 का 7 नंबर एग्जाम्पल। इससे पहले हमने 6 नंबर एग्जाम्पल तक कंप्लीट कर लिया है, वो क्लास नहीं देखी है तो इस क्लास के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मिल जाएगा, वहां से क्लास फॉलो कर सकते हैं। अब देखो ये एग्जाम्पल क्या बोल रहा है कि दिखाइए कि 0.333 डैश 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 इस प्रकार से कंटिन्यू चलता जा रहा है को P अपॉन Q के रूप में व्यक्त किया जा सकता है। अब देखो जो पीछे वाले एग्जाम्पल में शायद हमने किया था, मैं एक नंबर लिख रहा हूं यहां से, कोई भी नंबर हो जैसे 0.532, जो भी है 532 जो भी है, ये नंबर है हमारे पास। अगर हम इसको P बटा Q के रूप में लिखना चाहें तो ये पॉइंट हटाएंगे और नीचे जीरो लगा देंगे, कितनी, 3 जीरो लगाएंगे तो 5 3 2 अपॉन में 1, ये हमने P बटा Q के रूप में लिख दिया, इसको P बटा Q के रूप में हमने लिख दिया है। बट इसको क्या अपन लिख सकते हैं P बटा Q के रूप में, यानी ये क्या है, रिपीट हो रही है। चलो आप बोलोगे सर लिख सकते हैं, कैसे लिख सकते हो बताओ। ये पॉइंट हटाओगे, नीचे कितनी शून्य लगाओगे, क्या इस प्रकार से लगाओगे, जीरो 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 जीरो, ये P बटा Q के रूप में नहीं लिख सकते। तो हम इसको अलग तरीके से लिखना चाहेंगे तो अब देखिएगा कैसे लिखेंगे। पहले इसको हमें x मानना पड़ेगा, यानी हमें मैथमेटिक कैलकुलेशन करनी पड़ेगी, इसमें डायरेक्ट नहीं बता सकते हम इसको P, P बटा Q के रूप में इसको लिख सकते हैं या नहीं लिख सकते, लेकिन लिख सकते हैं P बटा Q के रूप में। क्यों लिख सकते हैं, आपको यहां से ध्यान में आना चाहिए कि 0.333 यानी रिपीट हो रही है, और रिपीट हो रही है वो परिमेय संख्या होती है, और वो परिमेय संख्या आप ऑलरेडी जानते हैं, परिमेय संख्या को P बटा Q के रूप में लिख सकते हैं। जैसे ये आपको दिखाई दे रहा होगा, तो यहां से इसका सॉल्यूशन शुरू करते हैं। माना कि x बराबर 0.3333 ये नंबर रिपीट हो रहा है, हमने मान लिया। अब देखो कितने नंबर रिपीट हो रहे हैं, ये देखो यहां पे एक ही नंबर रिपीट हो रहा है बार बार, तो इसको दोनों तरफ बोथ साइड 10, दोनों तरफ 10 से मल्टीप्लाई कर देंगे। किससे, 10 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 0.333 3 डैश डैश इस प्रकार से, और इसको हमने क्या कर दिया, 10 से मल्टीप्लाई कर दिया। लिखोगे दोनों तरफ दस से गुणा करने पर। समझ गए होंगे दस से ही क्यों किया सर आपने और संख्या से नहीं किया? अरे देखो इसमें एक ही नंबर रिपीट हो रहा है तो दस से करेंगे, अगर दो नंबर रिपीट होंगे तो सौ से करेंगे, अगर तीन नंबर रिपीट होंगे तो क्या करेंगे, हजार से करेंगे। इस प्रकार। अब यहां से दस एक्स, ये देखो कितना होगा, एक अंक के बाद में पॉइंट लगेगा, तो यहां से तीन पॉइंट तीन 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 ये नंबर बनेगा। अब इसको अपन क्या लिख सकते हैं, तीन पॉइंट, इसको ये लिख सकते हैं क्या, चलो आपने यहां पे लिखा कि सर हम तीन, ये इक्वेशन नंबर एक दे दो, इक्वेशन नंबर एक, तीन पॉइंट तीन तीन तीन, इसको मैं ये लिख सकता हूं क्या कि तीन प्लस में जीरो पॉइंट तीन तीन तीन, ये नंबर लिख सकता हूं। तो ये तो हमारे पास में तीन आ गया, चलो मान लिया। लेकिन ये देखो हमने स्टार्टिंग में क्या माना था, इसको हमने x माना था, तो तीन प्लस एक्स लिख सकता हूं, ये इक्वेशन नंबर दो। अब लिखेंगे समीकरण या इक्वेशन एक व दो से, एक व दो से क्या लिखेंगे, दोनों देखो कंडीशन इक्वल हमें लेके आनी पड़ेगी, तो दोनों इक्वल थी तो इक्वेशन नंबर दो से एक में मान पुट कर देंगे तो हमारे पास में होगा दस एक्स इज इक्वल टू तीन प्लस में एक्स, तीन प्लस में एक्स बन जाएगा। अब इस एक्स को इधर लेके आएंगे तो ये माइनस का हो जाएगा, तो ये वैल्यूज कितनी आएगी, चलो नीचे लिख देता हूं मैं, यहां से आपके पास में ये हो जाएगा दस एक्स माइनस में x is equal to three, तो ये आपके पास में कितना बचेगा, नौ x is equal to three. अब आगे की स्टेप में हमें तो x बराबर लेके आना है, x बराबर ये हमारे पास में आ जाएगा तीन बटे यहाँ पे मल्टीप्लाई में है डिवाइड में चला जाएगा, तो इसको काटोगे तो तीन एकम तीन और तीन तीन नौ, यानी हमारे पास में x की वैल्यू क्या आएगी एक बटा तीन, जिसको हम किसको x लिया था, हमने इसको लिया था x स्टार्टिंग में जीरो पॉइंट तीन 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 को। अब इसको हमने क्या लिख दिया, p बटा q के रूप में लिख दिया, ये आपका राइट आंसर होगा। लिख सकते हैं p बटा q के रूप में एक बटा तीन एक परिमेय संख्या है, बोल सकते हैं। तो ये देखो हमने इसको p बटा q के रूप में लिख दिया, और p और q दोनों ही क्या है, पूर्णांक है, और q not equal zero है। तो इस प्रकार से बढ़ते हैं नेक्स्ट एग्जाम्पल पे। ये समझ में आ गया आपको। अब ये हमारे पास में है एट नंबर एग्जाम्पल। तो यहां से क्या इसको हम वैसे डायरेक्ट पॉइंट हटा के जीरो के नीचे जीरो लगा सकते हैं, p बटा क्यू बन जाएगा? नहीं बनेगा। तो इसका भी वही मैथमेटिक्स सॉल्यूशन करते हैं। सॉल्यूशन हमने माना कि माना कि x बराबर एक पॉइंट दो सात दो सात दो सात संख्या रिपीट हो रही है और जोड़े के रूप में रिपीट हो रही है, तो यहाँ पे लिखेंगे बोथ साइड 100 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हमारे पास में 100x और ये हमारे पास में 100 से हमने मल्टीप्लाई कर दिया एक पॉइंट दो सात दो सात और दो सात, इस प्रकार से बनेगा। क्या लिखोगे, दोनों तरफ 100 से गुणा करने पर, दोनों तरफ 100 से गुणा करने पर, तो दोनों तरफ हम 100 से गुणा करेंगे तो ये हमारे पास में क्या बनेगा, ये हमारे पास में बनेगा सौ एक्स बराबर, ये देखो दो अंकों के बाद में पॉइंट लग जाएगा, तो ये देखो दो अंक रिपीट हो रहे हैं इसलिए हमने दो से मल्टी, सौ से मल्टीप्लाई किया है, यानी सत्ताईस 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 में दो अंक हैं। अब यहां से हमारे पास में बनेगा दो अंकों के बाद में पॉइंट करेंगे तो एक के बाद में तो पहले से है और दो सत्ताईस के बाद में और लग जाएगा, तो एक सौ सत्ताईस पॉइंट दो सात दो सात, ये संख्या रिपीट होगी। अब ये इक्वेशन नंबर एक हो गया। अब इसको अपन क्या लिख सकते हैं, देखो एक सौ सत्ताईस पॉइंट दो सात दो सात, इसको मैं ये लिख सकता हूं क्या कि एक सौ छब्बीस, एक सौ छब्बीस प्लस में एक पॉइंट दो सात दो सात दो सात लिख सकता हूं। अब देखो इसको हमने क्या माना था स्टार्टिंग में, x माना था, तो इसका मान कितना आएगा, यहां से इसका मान हमारे पास में आएगा 126 प्लस में x, इक्वेशन नंबर सेकंड। अब लिखेंगे इक्वेशन नंबर सेकंड से फर्स्ट में मान रखने पर, समीकरण फर्स्ट व सेकंड से क्या रिजल्ट आएगा, हमारे पास में आएगा सौ एक्स बराबर एक सौ छब्बीस प्लस में एक्स, ये इधर आएगा तो माइनस का हो जाएगा, तो ये हमारे पास में सौ एक्स माइनस में एक्स बराबर एक सौ छब्बीस, तो सौ में से एक जाएगा ninety nine x is equal to एक सौ छब्बीस, तो एक्स की वैल्यू कितनी आएगी एक सौ छब्बीस बटे नाइन्टी नाइन, यानी एक सौ छब्बीस में हम क्या करेंगे 99 का डिवाइड करेंगे। तो अब इसको जो संख्या कट रही है, यानी ये अनुपात अगर छोटा हो रहा है तो इसको एक किसी एक डिजिट से कट रहा है तो उसको काट दो, कोई एक नंबर से कट रहा है तो। जैसे यहाँ पे कटेगा 9 से कट जाएगा क्या, हाँ 9 से कटेगा, तो 9 एक कम 9 कितना बचेगा तीन, नौ चौके छत्तीस, ये 9 से कटेगा तो ग्यारह नौ निन्यानवे। अब x का मान क्या आ गया, चौदह बटे ग्यारह। X का मान क्या आ गया हमारे पास में, चौदह बटे ग्यारह आ गया। इसको हम क्या कर सकते हैं, P बटा Q के रूप में लिख दिया, यही हमारा आंसर है फाइनल। P बटा Q के रूप में लिख सकते हैं। P का मान कितना है, चौदह है, और Q का मान कितना है, ग्यारह है, और दोनों ही पूर्णांक है, Q not equal zero है। तो इस प्रकार से ये हमारे दो एग्जाम्पल आज की क्लास में कंप्लीट होते हैं। इसके बाद में हमारे पास में नाइन नंबर और टेन नंबर एग्जाम्पल और बचते हैं, वो नेक्स्ट क्लास में करेंगे। तो ये क्लास आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं। अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। हम पूरा सिलेबस करने वाले हैं इसी तरीके से। प्रत्येक क्वेश्चन, प्रत्येक एग्जाम्पल पे कोई भी डाउट हो कमेंट करके जरूर बताना, सॉल्यूशन आपको जरूर दिया जाएगा। आज की क्लास में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।